हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आज आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो आज का जो नुस्खा है वो है बहुत ही जानदार, शानदार और इसे जितना बोलो उतना कम है और इसका रिज़ल्ट जो है वो बहुत बहुत ही अच्छा आता है। ये है चावल का आटा। तो चावल का आटा आपको थोड़ा सा बारीक, एकदम बारीक नहीं करना है, थोड़ा सा दरदरा रखना है। ऐसा चावल का आटा आपको ले लेना है। साथ ही लेना है आपको एक आलू। आलू तो बहुत अच्छा होता है डार्क स्पॉट्स को घटाने के लिए। टाइटल देखकर आप लोग समझ ही गए होंगे कि मैं किस बारे में वीडियो बनाने वाली हूँ। तो आजकल गर्दन, गर्मी का मौसम है तो गर्दन, हाथ, पैर, डार्क एरिया पर ना बहुत ज़्यादा मैल जम जाता है, जिसे साफ़ करना नहीं हो पाता है और धूप से भी बहुत ज़्यादा काले पड़ जाती है गर्दन। तो उस जगह पे आपको साफ़ सफाई रखनी है, साफ़ सुथरा करना है। आप साबुन लगा लो, उसे रगड़ लो, लेकिन वो साफ़ नहीं होगा। अगर आप ये वाला लगाओगे, इसे यूज करोगे तो चेहरे के दाग धब्बे सभी चीज़ें आपके गायब हो जाएंगे और चेहरा निखर जाएगा। चावल के आटे का सही तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो यह स्किन से दाग धब्बों की छुट्टी कर देता है। साथ ही झाइयों को हल्का करने में भी इसका अच्छा असर देखने को मिलता है। चावल का जो आटा है उसका उपयोग करने के लिए, गोरी त्वचा पाने के लिए, साथ ही गर्दन पर जमी मैल को साफ़ करने के लिए चावल का आटा और आलू को मिलाकर लगाने से ग्लो आता है, रंग निखरता है। तो आज मैं आपको घर में ही आराम से किचन में मिलने वाला वही प्रोडक्ट इस्तेमाल करके बताने वाली हूँ जो आपको घर पर ही मिलेगा। और इस ऐसा आप मार्केट पे बहुत सारे पैसे खर्च करते हो प्रोडक्ट ख़रीदने में, उसमें टाइम भी जाता है, पैसा भी लगता है और कुछ रिजल्ट भी नहीं मिलता है। तो चावल का आटा आपको लेना है, आलू लेना है और लेना है हल्दी। तो आलू को आपको पहले छील लेना है, तो इसे मैं छील लेती हूँ और इसे कट कर लेना है और इसे पीस लेना है। तो यहाँ पर मैंने आट आलू को जो है कट कर लिया है। अब इसे मैं पीस लूँगी और फिर आप लोगों को दिखाती हूँ। तो इसे मैंने ना पीस लिया है, आपको भी इसी तरीके से पीस लेना है। इसमें ऐड करना है आपको चावल का आटा। ध्यान रखिएगा कि चावल का आटा आपको दरदरा ही रखना है, ज़्यादा महीन नहीं करना है। तो इसमें एक चम्मच मैं चावल का आटा डाल देती हूँ, थोड़ा सा और डाल देती हूँ क्योंकि मैं पूरे बॉडी पर ही इसे यूज़ करने वाली हूँ। फिर ऐड करेंगे इसमें हल्दी। हल्दी तो आपको सबको पता है कि skinwhitening के लिए कितना अच्छा है और आलू भी बहुत अच्छा होता है skinwhitening के लिए। तो आपको इतना सा हल्दी डाल देना है, ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा सा डालना है और इसे मिक्स मिक्स कर लेना है।
बहुत अच्छे से मिक्स करके फिर आपको मैं दिखाती हूँ कि आगे करना क्या है। तो इसके बाद ना आपको ले लेना है पानी और इसमें ऐड करना है हल्का सा नमक। तो पानी और नमक ऐड करने के बाद में ना जहाँ पर भी आपको लगाना है, जैसे गर्दन पे लगा रहे हो चाहे जहाँ भी लगा रहे हो, तो इसे ना पहले मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स करके आपको पहले उस जगह पे, जैसे कि आपको गर्दन पे लगाना है तो उस जगह पे पहले आपको पूरा साफ़ कर लेना है। गर्म पानी से होता है कि आपका जो भी पोर्स होते हैं ना शरीर का, बॉडी का, वो पूरा खुल जाता है और अच्छे से जो भी ये लगाओगे आप ना तो वो एब्जॉर्ब होगा। तो इसे बहुत अच्छे से पोंछ के साफ़ कर लेना है। फिर ये वाला जो मैंने बनाया है अभी, इसे आपको लगा लेना है। अच्छे से आपको जहाँ भी लगाना है आप लगा सकते हो। इससे बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है, आपको मिलेगा। तो इसे लगा कर ना पंद्रह बीस मिनट छोड़ देना है और जब ये सूख जाए तो इसे रगड़ रगड़ के आपको साफ़ कर लेना है और आपको रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। तो आप लोग भी ये वाला यूज करना और देखना कितना अच्छा ग्लो आएगा इससे आपके हाथ, चेहरे, गर्दन पे, जहाँ भी आपके डार्क स्पॉट्स हैं, कहीं भी आप लगा सकते हो। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बहुत अच्छा वर्क करता है।